हां जी प्यारे वद्यार्थियों आदुनिक पंजाबी कव्ता काव संग रहा है जिस्ती संपाधना कीती है डाक्टर जिस्विंदर सिंग सैनी और डाक्टर योगराज ने उस पुस्तक दी कि उनत्यमी कवित्री उस पुस्तक दे आखरी कवित्री और बहुत महत्तपूर्ण कवित्री उस त्यां रचनामा बारे उस ते जीवन बारे साथे स्लेबस चो रचनामा देती हैंने उना बारे कुछ गल्ला इस वीडियो लेक्चर दे विच तवा डिनल करांगा अमरत अपने आप दे विच बड़ी प्यारी शक्सियत है सुख्विंदर अमरत बारे जे तुसी लाइव कुछ जानना होवे ता मैं तुन्हों पहले दास दिया के यूट्यूब ते जायो ते सुख्विंदर अमरत पायो बहुत सारी या रचनामा तो नू बोल दिया तुस यूट्यूब राही एस कवित्री नू जानना चाहोगे सुख्विंदर अमरत आर्थ तुखां ते मजलूम इंसानियत दी ब्लंद सुरवाड़ी एक बड़ी प्यारी शायर है उदा जनम जिड़ा है ग्यारां दसंब नीसो त्रेट नू पिंड सदरपुरा जलाला दे अना साला मगरों एक प्राइवेट स्कूल्च दाखला लाके बच्चे नाड़ जमाता लाके दस्वी पास किती है फिर उसने एमें पंजाबी कर दी वो बच्चपन तो ही कव्ता लिख दी सी पर उस ती मातानुए चीजां पसांद नहीं सी क्योंकि प्रणे विचारां दे सी ओन कि माहँ होब होब के लोकान दासदी के सुखविंदर उसनी सब तो स्यानी ते प्यारीती है सो कई बार माबापनू अपने बच्चेयां दी समर्था बारे उन्हादे गुणा बारे नहीं पता हुंदा तो सुखविंदर अपने तराने इस तरह दा बहुत कुछ वापने है जे मैं कहां के सुखविंदर अमरत सेल्फ मेड टोटली सेल्फ मेड शक्सियत है और जिसने अपने आपनों सिथापत कीता और अपने गुणा नूं उजागर करने वेचे खोद हिमत कीती सुखविंदर अमर्त ने पंजाबी साहतनों सथ काफ संगरेतेयां जिनना आवेरवा जदोशी तरने ने तापने लाजड़ा काव संगरें होगारा है सूरज दी तेहलीज साई तो रच दी दाशिए उसतो बाद चिरागा दी डार कज़ रहें फिर इस काव संग्रें दें पंजाबी साहिद दी चोड़ी पाई है ते इस तो लावा पाशापाग पंजाब दे शुरूनी पंजाबी कवी होन दा मान वी उनानू हासल है ते होर देश्व देश वेच पतनी किनियाग संस्थावा होन गिया जिनना ने सुखविंदर अबरत नू सनमान देके खुद नू सनमान मैसूस कीता परेगा सुखविंदर ने अजोकी खुली पुंजीवादी ववस्था देवेच औरत दीजडी तरास्तिक हूंद है या संतापा मारी हूनी है उन्हों निरसंकोच होके एक जबान देती है पंजाबी दा बहुत प्रसित आलोचिक और साहित का डाक्टर जिस्विंदर सिंग जो पंजाब इनुस्ट्री पट्याड़ा तो बतौर प्रफेसर रेटायर होंदा रटीन कादमे की वीरेंद है उदे बोला मताबक और तनू नाम परवान के एक वस्त एक निगुणी आधा जिमें जमांदरू हक समझा जाता है कि ते सखुविंदर ने इस विवस्था दे अमान वी पानते चुल्मनू वंगा रहे हैं अजिहां डाक्टर जिसिंदर कहेंदा है इस महान के वित्री बारे वो मर्दी विरूती नहीं है वो मर्दावी जाल मनना हूं मैं मारी वि वर्नाओं सावें सुखावें संवेदना परे पाक वित्रनात्यां महबतां जीवन महबतां ते जड़े इस तरह दी जड़ी जीवन शहली है उदी तर्जमानी करती है दर्द ते सुपने अपूर्तियां ते तंगा संताब ते चा यह उदी कफ्ता दा एक तरह दा जिवन्त पिंड़ा है गए उदी कफ्ता चे औरत रूपी इंसानी रूदे जिसम दियां बलांद सुरांदा सिर्जनात्मक सुर्ताल है और खुली कफ्ता भी लिखिया ते घजला भी बढ़ी खुश्रूर्त लिखिया दोना रूप कारांदे विच्च काव रूप कारांदे विच्च उदी विशेश नपनता जड़ी है वो देखिजा सकती है शेर सिर्जन दी उसकोड़े डूंगी सुजी है ते प्रपक्क महारत है लफ्स उसदे शिदती बना पावानू यों सुर्ताल वेचे जागदे ना इस दे जबान देंदे है जिमें आप महारे चश्मा अपने वेग ते सुर्ताल ना फुट रहा होगे फिरस्तो व्यगे शब्दां दी चोन तर्तीब ते उसारे सैस बंद ना सिर्फ डूंगी सवेधना सगों मननूं तूपों दी संगीतिकता देवी तार नहीं हंदे है नदी तुप चुन्नी कणिया सूरज चिराग पत्चड बहार बिर्ख पत्ते हवा पर्फ एस तरह देजले मेटाफर है उस्ती का प्रत्बादार एक नविकला प्रमार है उजिए इना मेटाफर न बहुत वर्तोंज लेके हो दिये उदी कवता ख्याला कतना ते बोज तो उदी काता है कि अधी सम्वेदिन शीव देल दी चीज ते सोते प्रफोते दमाग दी जिस्तुजूती वहाँ का है उप्रकिर्ती स्रिष्टी स्माज इदिस्मित और्त मरते अपने चंगे मडे सिर्जे संसार विच किस तरह जिद्धी जिडिये पिताई जा सकती है उसनों पेश करती है सब तो पहला संजी कर देए इस वित वहल हैं उस कज़ल कहसी मिनमादी सकते हैं बड़ी ही नरम पती हां कि लिख दिए इस और्श जिनन्ग पती हां तो पथानादी सथाई हां मैं टुट के साख अपने तो तिरे कदमज आई हां बड़ी ही नर्म पत्ती हां, तुफाना दी सताई हां, मैं टुट के श्थाख अपनितों तेरी कदमच आई हां मैं किसनू अपना आखा, के थे कौन है मेरा, मैं कल पेके पराई सी, अज सहरे पराई हां सुखंदर अमर्दी घजल देविच अंकत ने जिनवसी नन अनुमान दे सकते हैं, बड़ी ही नर्म पत्ती हां ते देविच क्वित्री ने जड़ा पार्थी समाजे विच पती दे कार्चे स्त्री दी जड़ी स्थिती है, वो बड़े संवेदन शील टांगनाल पेश कीती है वो कहिंदी है के हे सजण रूपी पती, मैं एक बहुत नर्म जी पत्ति हैं जिननों समाजे तुफानाने बहुत सताया है, बहुत मैंनों डाकडाक के रख्या है, वो माप्यान रूपी अपनी साखनार टुटके उते कदमा चाहिए, जिन मैं माप्यानों छटके तेरे ना कहें, क्योंको उन्हों जाबदा है, इठ्धे उस्ता कोई अपने ही नहीं है, कल उपेके करदेविच प्राई समझी जन्दी सी, ते अजो सौरे करदेविच भी प्राई है, आम कहा दित्ता जन्दा है, कि तियां ता प्रायाता नहुंदी है, जैनि मापे भी उन्हों प बदले ने, कटा बणके वी छाई हां, नदी बणके वी आई हां, ना मेरे हंजुआ तो डर के पल्ला कर तेरी खातर, छुपा के भुलियां विच मैं बड़े हाथ से ले आई हां, वो की कह दिये है, कि आपने पतीन हो तहाया थल कहिंती है, कि उसने उसने खातर कई की रूप चड़े हा, वो बदले, वो उसने बदला बदला ना थी, कटा बणके वी छाई है, ते कदे नदी बणके वी आई है, वो उसने हंजुआ तो ना डरे, सो वो पला भलाए वो अपनिया बुलियाच चपा के बहुत सारे हासे भी नाल लेके आई है मेरी तासीर एक सिक्का है जिसने दो-दो पहलो ने तासीर क्यों दिया खासित असर मेरी तासीर एक सिक्का है जिसने दो-दो पहलो ने किसे लिए दर्द बन जावां, किसे लिए मैं दवाई हां ए रुत्ता सार्यां मैंनू मेरे अनकूल ही जापण मैं बारशने वी चमबी हां, मैं तुपने वी तपाई हां तक वित्री इस घज़दीन अशेरच की केंदी है कि इस्तरी दे रूप विचों दी विशेष ता एक बड़ा एक इस तरह दा सिक्का होन दे विच्छा है जीजे दो पहलू है इस करके वो किसे नूँ ता दर्द दे रूप प्राप्त हों दी है ते किसे नूँ द्वाई दे रूप जो उनना सारियां रुता जनिया है उसनों बार्शन भी बहुत चम्बया है ते उननों तुपाने भी बहुत तुपाया है पर आव उनने जिद्गी दे विचे सुख भी बहुत देखे है ते दुख भी बहुत देखे है मेरा जगते मुकाम ऐ दोस्त अजे निश्चत नहीं होया मेरा जगते मुकाम मुकाम की हुदा है स्थान जगा हूंत मेरा जगते मुकाम ऐ दोस्त अजे निश्चत नहीं होया कोई आखे मैं जर्रा हां जर्रा पाव किनका कान कोई आखे मैं खुदाई है कोई तो मैंनू जर खुदाई समय्दाइ स्रिष्टी समय्दाइ काहिनात समय इस समझन वाड़े ती निर्पर करता है क्यों मैंनू की शम्यदाइ सो अंतम शेयर देघ्च जड़ी एकल कि सुखविंदर अब्रत कर दिये एसब तो वध समवेदन शील है के आरतनु समझन वाड़े किनकावी सम्य देने कानवी समझ देने ते उस आरतनों समझनवादेवनू खुदाईवी शम्झतेरे कि सो एसी दिए रचना बड़ी ही नर्म पत्ति हां अगली रचना लगदा सी रोज इक दर्या कि लंगदा सी रोज एक दर्या एवी मुसल्सल गजल है लंगदा सी लंगदा सी रोज इक दर्या दराँदे नाड़दी कदकू तिकर दोस्तो ओ प्यास अपनी टाड़दी बाग दे विचो दिवानी पॉन अद्धी रातनू सुत्या शाखां दे कूले फुल्चुम के उठावलती बाग दे विचो ओ दिवानी पॉन अद्धी रातनू सुत्या शाखां दे कूले फुल्चुम के उठावलती ता अधरीक पुझाबी कवता दी ए घजल सुख्विंदर अमरती लिखी हुई लंगदा सी रोज इक दर्या प्यार पुखनू पर्गड करन्दे नाल उस दे इस दी त्रिप्ती करन्दे यतन विच्चुम के तो खाजान सुबंदी पावानू पेश करदें प्यार पुखदी त्रिप्ती लिखी बाद पती भी हो सकता है प्यार पुखदी त्रिप्ती लिए ही बाद प्यार दी दवानी पाउन हर रोज दी रात नूं जाके सुत्यां शाखाउंते लगे कूले फुला नूं चुमके और ठाल दी ते रोज रात नूं जदो दी याद हों दी है तो दे वल अकर्षत होना खुत्र थी गार कोस्दी ओ बहुत आपने आपनों पर फेर वी कोस्दी लाट बनके गुजर दी खबरे केड़े चन दे टुगड़े नूं रेंदी पाड़ दी वो कि दिया के बेशक प्रीत नाइका प्यार दे मामलेच अपनियां गल्तियां समधी अपने आपनों बहुत कोस्तियां पताना मैं गल्त कर रही हैं प्रन्तु फिर भी आपने आपनो रोक नहीं सकती ते गोर्यां फुल्ला दा प्यार प्रापत करन दी काली रीच नूं अपने मंच पाड़ती रही है यानि वो कितना किते बेशक को समय देके गल्त है पर उसनों इसा पूछ करना चंगा लगता है अग्या के दिया कि वह नेर्या रस्तियां चो लाट बनके ल उनी वी दिल लालया एक बिर्क देसंग अपना क्यों हवादी याद विच अपनी हयाती गाड़ दी डुब गई आखर ओ गंदले नीर दी एक चील विच हंसनी जेडी सी सुच्चे मोतियानू पाड़ दी वह के दिया के अंत प्रीत नेका ने अपना दिल एक रुख देनाल लाल्या उसनों की लोड सी कि चललδी होदी याच अपनी उमर गाड़े अग्यों केंदिया के अंत प्रीत ने का गंगले पाणी दिक चीव चे डब गई जदो के वो जही हंसने सी जो सुच्चे मोती पाल रही सी अखीर नू ओ एह जे था चले गए जिस थांते उदी ओ कदर नहीं बढ़नी सी जेड़ी कदर उदी किसे होर थांते जाके बढ़नी सी एसी लंगदा सी रोज एक दर्या सुच्विंदर अम्रदी रचना सो प्यारे वद्यार्थियो आदुनिक पंजाबी कफ्ता काव संग्रिया दे सारे कवी असी मुकंबल कर चुके हैं तुसी जड़ी कवीदे बारे जैनना होए जड़ी कवीदे बारे दबारा मेरे ख्यान नों सुननना होए त सो दुसी यूट्यूब दे STARTे ूपपर उस कवीदा नां पाके टे मेरा नां पाके वीडियो लब सकते हूँ जिसनों तुषी रिकॉर्ड ता नहीं कर दे पर ए रिकॉर्डड लेक्चर जिड़ाया तुषी किसे भी वेड़े जदो भी चाहो पेस्त्रेच बैठके रजाईच बैठके ता च्छत्ते तुपे बैठके कदे भी सुन सकते हो मान सकते हो सो एदे नाड़ी तोड़ा सलेबस मेरे वलोग पूरी तरह मुकम्मल है और जे कोई तोड़ी क्वेरी होएगी तोड़ी कोई पुछ होएगी ता तुसी मेंनों वर्षप रही पुछ सकते हो इने शब्दा नाड़ तोड़ा बहुत बहुत तनवाद हमेशा खुश रहो आबा बादरो रब्रका